Hello students, how are you all? Uh, let's continue chapter 4. Uh, open page number 30. कई पिछली वीडियो में हमने तीन मित्रों की शरारतों के बारे में पढ़ा और इस वीडियो में हम यह जानेंगे कि तीनों में से जो एक मित्र है वो अध्यापक कैसे बना। कई बार छुट्टी की घोषणा हो जाती थी, लेकिन हम तीनों सुबह सवेरे तैयार होकर स्कूल जाने, स्कूल चले जाते। मतलब उनको ये भी पता नहीं था कि आज छुट्टी है। ऐसा कई बार होने के बाद एक तरीका खोज लिया गया। अब हम में से कोई एक आ, कोई एक हर सुबह स्कूल जाते हुए अन्य सहपाठियों को देख लेता, सीटी बजाकर संकेत देता कि आज स्कूल जाना है। सीटी की आवाज़ सुनकर ही हम तैयार होते। सीटी बजाने का तरीका भी तय था, एक लंबी सीटी और फिर एक छोटी सीटी, ताकि कोई भी गलतफहमी न हो। एक सुबह की बात है, मैं हड़बड़ाकर उठ बैठा बैठा। सूरज खिड़की से भीतर झांक रहा था। मैंने नित्य क्रम फटाफट निपटाए, बस्ता कंधे पर रखा, तेज कदमों से स्कूल की ओर दौड़ पड़ा। हाँफते हाँफते स्कूल पहुंचा। कक्षा में झांका तो अजीत और खजान अपनी सीट पर नहीं थे। तो क्या ये दोनों आज स्कूल नहीं आए? मैं क्लास में जाकर क्या करूँगा, यह सोचकर मैं वापस लौटने लगा। ए लड़के, कहाँ जा रहा है? कौन सी क्लास का है? यह प्रिंसिपल सर की आवाज़ थी। मैं जानता था कि यदि उन्होंने मुझे पकड़ लिया तो ज़ोर से कान उमेठेंगे। उमेठना होता है खींचना मतलब। मैंने आओ देखा न ताओ, दौड़ा और चुपचाप अपनी सीट पर जाकर बैठ गया। कक्षा में अध्यापक खरगोश और कछुआ की कहानी सुना रहे थे। पहली बार मैं किसी अध्यापक की बात को गौर से सुन रहा था। गौर से क्यों सुन रहा था? क्योंकि उसके जो दो मित्र थे, खजान और अजीत, वो कक्षा में नहीं थे। पहली बार मैंने समूची कक्षा को निहारा। मैंने महसूस किया कि सभी सहपाठी मौन साधे अध्यापक को गौर से सुन रहे थे। समूची होता है पूरी कक्षा, निहारना होता है देखना। कहानी खत्म होने के बाद अध्यापक ने पूछा, अच्छा बताओ, कछुआ धीमी चाल के बावजूद जीत कैसे गया? कई सहपाठियों ने हाथ खड़ा किया। अध्यापक एक के बाद एक सवाल पूछते रहे। सहपाठी भी तत्परता से उत्तर देते रहे। तत्परता होता है शीघ्रता से। हर बार मैंने सोचा यह जवाब तो मैं भी दे सकता हूँ, बट उसमें जवाब देने का साहस नहीं था। अध्यापक ने श्यामपट्ट पर लिखा, कहानी में आए खरगोश के बारे में लिखिए। तभी मेरे ठीक सामने बैठे साथी ने मुझे अपने पास बुला लिया। मैंने कनखियों से देखा। कनखियाँ होती है तिरछी निगाहें।
कि मेरे सहपाठी का हस्तलेख बहुत सुंदर था। हस्तलेख होता है लिखाई। जो जवाब में जवाब मैं सोच रहा था वह भी लगभग वैसा ही जवाब अपनी कॉपी पर लिख रहा था। मध्यांतर हुआ। मध्यांतर होता है जिसको रिसेस बोलते हैं। सब अपने अपने सहपाठियों के साथ अपना टिफ़िन साझा कर रहे थे। मैं चुपचाप अकेला खड़ा खजान और अजीत के बारे में सोच रहा था। तभी कुछ सहपाठियों ने मुझे इशारे से बुलाया। मैं चला गया। भूख तो लगी ही थी। सबने अपने टिफ़िन से मुझे कुछ न कुछ खाने को दिया। खाना खाने के बाद अब हम एक दूसरे का नाम पूछ रहे थे, गाँव का नाम भी पूछ रहे थे। पांचवी घंटी में दूसरे अध्यापक आए, छठी घंटी में तीसरे और सातवीं घंटी में चौथे अध्यापक आए। मेरी तो धारा ही बदल गई। आज पहली बार मैं इतनी देर कक्षा में रुका था। सभी अध्यापकों को ध्यान से सुना था। एक एक वाक्य उपयोगी लग रहा था। मैंने सोचा, इतनी साल, इतने दिन, कितनी बातें अनसुनी की क्यों? मतलब उसको अब ये महसूस हो चुका था कि मैं अध्यापक की ना कोई बात मैंने सुनी कभी ध्यान से और न ही मैंने अच्छे से पढ़ाई की। आज पहली बार छुट्टी का घंटा अपने कानों से सुना। धीमे कदमों से घर की ओर लौटा। पहली बार वक्त पर घर पहुँचा। मुँह हाथ धोए, खाना खाया, स्कूल बैग को खाली किया, बैग धोया, सभी किताबों कॉपियों पर अखबारी जिल्द लगाई। अब तक जांची न गई कॉपियों के पन्ने उल्टे। खुद पर बहुत गुस्सा आया। मीन्स उसको एहसास हो गया था कि मेरा कोई भी काम पूरा नहीं है और मैंने इस तरफ कभी भी ध्यान नहीं दिया। मन में ठान लिया कि अब मन लगाकर सुनना है, मन लगाकर पढ़ना है, मन लगाकर लिखना है, सवालों से जूझना है, कक्षा में सबसे पीछे नहीं आगे बैठना है। बस फिर क्या था, मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। खजान और अजीत मेरे दोस्त बने रहे, लेकिन कक्षा से बाहर। कक्षा में मेरी सीट बदल गई। धीरे धीरे मैं भी कक्षा का गंभीर छात्र बन गया। आज स्वयं अध्यापक हूँ। हर साल नए सत्र आते ही बच्चों को यह किस्सा जरूर सुनाता हूँ। कक्षा में सबसे पीछे बैठे हुए छात्रों से यह कहना नहीं भूलता कि सीट बदलती रहेगी, आज जो आगे बैठे हैं कल वो पीछे बैठेंगे। हर संभव कोशिश करता हूँ कि हर बच्चे पर नज़र रहे, हर बच्चे की कॉपी जंचे। जंचे होता है चेक करना। हर बच्चे को बोलने का मौका मिले। आज भी खजान और अजीत का चेहरा याद है। एक बात बार बार याद आती है, मुझे परेशान करती है, यदि उस दिन खजान और अजीत स्कूल आए होते तो मेरा क्या होता। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें कक्षा में मन लगाकर पढ़ना चाहिए, अध्यापक की बातों को सुनना चाहिए और शरारती बच्चों से दूर रहना चाहिए। और इससे हमें ये भी शिक्षा मिलती है इस ज़िंदगी में हर काम हमारे लिए संभव है, हम हर कार्य को कर सकते हैं, परंतु उस कार्यों को करने के लिए हमारे अंदर लगन होनी चाहिए।
तभी हम अपने जीवन में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। So students, in next video we will read chapter five. Till then stay home, stay.